आप सभी का संध्या निटिंग नौट चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है उमीद करते हो आप स्वस्थ होगे आज की वीडियो में देखिए हम ये बुनाय का डिज़न सीखेंगे इसे बनाना बहुत यासान है अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्ली चैनल क को सब्सक्राइब कीजिए भी पैल आइकन ताकि आने वाली ने वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको जो फंदे कास्ट और करने है देखिए फंदे की तरह से डालने है एस्टिच को छोड़कर टू प्लस टू प्लस टू इस तरह से और आखिर में भी एक एक्स्टा एस्टिच लेना होगा और दो स्लाइब में बनकर कंप्लीट हो जाता है फॉस्ट रो राइट साइड से पहला फदर स्लिप करेंगे यहां से हमारा रपीट पैटन स्टार्ट होगा दो फंदे उल्टे बनाएंगे वापस से इन दोनों फंदों को फिर से धाग अपनी तरफ ले आना है दो फंदे उल्टे बनेंगे दोनों फंदों को लेफ्ट नीडर पर रखेंगे और धागा दोनों फंदों के उपर से पीछे की तरफ ले जाएगे फिर से यही पैटन स्टार्ट करेंगे दो फंदे उल्टे बनेंग वापसे लेट साइट की नीडर पर दोनों फंदों को रखेंगे, धागे को आगी की तरफ से पीछे ले जाना है, फिर से धाग अपनी तरफ ले आएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, वापसे उसी नीडर पर रखेंगे, और धागे को पीछी की तरफ ले जाएंगे, फ धागा पीछे की तरफ ले जाना है और इसी तरह से पूरी रो हमने बना देनी है रो के आखिर में देखिए धागे को अपनी तरफ गुमा कर दो फंदे हमने उल्टे बना देने हैं वापस से उसी नीडर पर रखेंगे और धागे को आगे की तरफ से पीछे ले जाना है फंदों को वापस से राइट साट ने पढ़ ले जाएंगे और एस स्टेज को हमने सीधा बना देना है फिर्स्ट रो डिजाइन के कंप्लीट होगी है उल्टी तरफ से देखिए सेकिंड रो पहला फंद स्लिप करने के बाद फंदों को हमने परल वाइज बुलने ना है इसी तरह से बुनते हुए हमने पुरी रो कंप्लीट कर देनी है उल्टी तरफ से दो स्लिप का बहुती सुन्दर डिजाइन है और जल्दी जल्दी बन कर तैयार हो जाता है बहुती इजी डिजाइन है आप इसे लेडिस स्वेटर, स्काव, सॉक्स, कैप, मफलर और जेन स्वेटर और बेबी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हैं बहुती सुन्दर लगता है किसी कलर किसी भी कलर पर और यह उपर कर आता है तो इसी तरह से देखे हमने उल्टी तरह से पूरी रोग परल वाइस बुलने नहीं है आपने जो फंदे कास्ट ओन करने है दो प्लस दो प्लस दो इस तरह से अपने फंदे डाल देने है और दो सलायों का ही डिजाइन है दो सलायों के बाद हमारा जो डिजाइन है फिर से रपीट होगा देखिए मैंने उल्टी तरफ से भी पूरी रोब बना कर कम्प्लीट कर दी है डिजाइन को देखी में एक बार फिर से रपीट करके बता देती हूँ पहला फंदा हर बार की तरह हम slip कर देंगे फिर धाग अपनी तरफ घुमाना है दो फंद हमने सीधी तरफ से उल्टे बनाने है और लेट साइट पर दो बारा से उन दोनों फंदो को रखना है और धागे को दोनों फंदो के उपर से पीछे ले जाना है फिर से रैट साइट की निड़ा पर फंदों को रखेंगे धागे को अपनी तरफ ले आना है फिर से और दो फंदे हमने उल्टे बना देने हैं सीधी तरफ से वापस हमने उसी निड़ा पर ले आने हैं फंदे जिस निड़ा समने बनाए थे और आगे की तरफ से दोनों फंद ले आना है दोनो फंदो को उल्टा बना देना है उल्टा बनाने के बाद लेट साइट को पर दोनों फंदो को ले जाता है éstबीन रिपीट पैटन है जो हर बार repeat होता जायेगा तो इसी तरह से बनाते हुए जाएए अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वारे ने वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद आपका समय शुप रहे हर हर महादेव